हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का यूनिट 8 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन रहे हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बनते हैं, उन क्वेश्चंस के पैटर्न क्या हैं और उनके आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, उसको शॉर्ट में हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे बेनिफिट क्या होगा कि आप इजीली अपना syllabus कवर कर पाओगे और एक चैप्टर के अंदर में क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो हम जल्दी समझ पाएंगे और जल्दी हम कवर कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं यूनिट 8 को। तो यूनिट 8 की हम बात करें तो यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं राष्ट्रीय आंदोलन की विरासत, लेगेसी क्या-क्या चीज़ें रही। राष्ट्रीय आंदोलन मान लो अब खत्म हो गया, हमारा देश स्वतंत्र हो गया, अब उसके बाद हमें क्या-क्या चीज़ें मिली विरासत में, लेगेसी में क्या-क्या चीज़ें मिली, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जो हमारा पहला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर 32, जहाँ पे हम बात करते हैं राष्ट्रीय आंदोलन और इसकी रणनीतियाँ। अब देखो, राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में कुछ रणनीति रही होगी, ठीक है, जो भी मूवमेंट चले तो कुछ ना कुछ तो लॉजिक लगाकर चल रहा होगा ना, कुछ ना कुछ तो प्लानिंग की गई होगी, कुछ ना कुछ तो स्ट्रेटेजी बनाई गई होगी। तो क्या प्लानिंग रही, क्या स्ट्रेटेजी रही? तो नॉर्मली वहाँ पे कई सारे वर्ग थे, कई सारे जो गरम दल नरम दल, आपने सारा कुछ पढ़ा होगा। तो नॉर्मली हम यहाँ पे देखते हैं ना कि गांधीवादी की रणनीतियों के बारे में चर्चा किया जाता है। क्वेश्चन ये आता है कि राष्ट्रीय आंदोलन की गांधीवादी रणनीतियों को समझाइए। तो गांधी जी की स्ट्रेटेजी क्या थी भैया कि अहिंसावादी स्ट्रेटेजी थी कि हमें लड़ाई झगड़ा नहीं करना है सबसे पहले तो, और वो जो युद्ध था, जो भी समस्या था ना, उसको दीर्घकालीन तौर पे देखते थे कि लंबे समय में इसको सॉल्व किया जा सकता है, शॉर्ट टर्म में नहीं हो सकता है। पर वहीं पर अगर देखोगे सुभाष चंद्र बोस हो या फिर दूसरा जो गरम दल वर्ग था, वो चाहता था कि जल्दी जल्दी इस चीज़ों को सॉल्व किया जा सके, लड़ाई झगड़े से सॉल्व किया जा सके, युद्ध किया जाए, जल्दी जल्दी सॉल्व किया जा सके। पर गांधी जी इसको ये मानते थे कि ये लॉन्ग टाइम पीरियड का पूरा वो है, दीर्घकालीन पूरा ये मामला है, ठीक है, तो इसको दीर्घ टाइम में सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे देखा जाता है कि गांधीजीवादी जो गांधीजीवादी जो सोच है यहाँ पे कांग्रेस के समर्थन में देखने के लिए मिलती है। कांग्रेस को वो आधार बनाकर वो आगे चलते हैं, पर जो दूसरा वर्ग है वहां पे ये कांग्रेस को आधार ना मानकर अलग-अलग तरह के अलग-अलग तरीके से उसको चोट देना चाहते हैं अंग्रेजी सरकार को। तो यहाँ पे ये भी हमें देखने के लिए मिलता है। गांधी जी का आचरण से जैसे आपको पता ही है कि वहाँ पे अ-, अहिंसा की बात करते हैं वो, ठीक है, सत्य की बात करते हैं, ठीक है, बिना लड़ाई झगड़े के सत्य के आधार पर वो जीतने की बात करते हैं। पर यहाँ पर उसकी बात नहीं की जाती है। जो दूसरा वर्ग होता है वो इसको सपोर्ट नहीं करता है, सुभाष चंद्र बोस हो या जो चीज़ें हों इसकी इज्जत करते हैं पर उसको सपोर्ट नहीं करते। कहते हैं ये चीज़ें चलेंगी, एक तरफ पैरेलल चलेगा वो चीज़ें, पर साथ में दूसरी चीज़ों की भी जरूरत है, वहाँ पर इसकी बात की जाती है। तो यहाँ पे आपको इस चैप्टर के अंदर में एक ही क्वेश्चन बनकर आता है कि गांधी जी की स्ट्रेटेजी को समझाइए, रणनीति को समझाइए, राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में क्या रणनीति रही, तो वो आप यहाँ पे उनकी स्ट्रेटेजी को बता सकते हो। अगले चैप्टर की ओर बात करें, चैप्टर नंबर 33, जहां पे हम बात करते हैं राष्ट्रीय आंदोलन और सांप्रदायिक समस्याओं के बारे में। देखो समस्याएं, सांप्रदायिक समस्या क्या थी, तो देखो जैसे राष्ट्रीय आंदोलन धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था तो वहां पे कई तरह के सांप्रदायिक समस्या आने लगी। जैसे मुस्लिम लीग की स्थापना हुई तो वहाँ पे एक तरह से दीवार बन गया मुस्लिम लीग हिंदू मुस्लिमों के बीच में कि भैया ये हिंदू हैं आपको कभी अधिकार नहीं देंगे, मुस्लिम हैं कभी आपको अधिकार नहीं देंगे, इस तरह से मेंटेलिटी बन गई। और अंग्रेज भी थे, उन्होंने पूरा जो उनके शासन का जो मेन थीम ही था, फूट डालो शासन करो की नीति थी, आपस में लड़वाओ और फिर शासन करो, इस तरह की नीति के आधार पर अंग्रेज भी राज कर रहे थे और वो बहुत ज़्यादा सांप्रदायिक रही, ठीक है, कम्युनल रहा और वो आगे चल के प्रॉब्लम बनती है, ठीक है। सांप्रदायिक आधार पर दंगे होते हैं भारत के अंदर में, कई जगह पे प्रॉब्लम्स बनती हैं, वो यहाँ पे उसी के आधार पर भारत का विभाजन भी किया जाता है सांप्रदायिक आधार पर, जहाँ पे दो पाकिस्तान बनकर निकलते हैं और एक भारत बनकर निकलता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि सांप्रदायिक आधार पर राष्ट्रीय आंदोलन को समझाइए, क्या रहे समस्याएं कौन कौन सी आई, वो बताना होता है। अगले चैप्टर की ओर बात करें तो चैप्टर नंबर 34, ठीक है, जहाँ पे हम बात करते हैं भारत के संविधान के निर्माण किस तरह से किया गया। जो भारत का संविधान है सबसे बड़ा लिखित संविधान के तौर पर जाना जाता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो इसको किस तरह से बनाया गया, किस तरह से चीज़ें की गई, ठीक है, तो वो यहाँ पे आ जाता है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन यही आता है कि भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा की भूमिका को बताइए। जो संविधान सभा का गठन किया गया था वो किस प्रकार से गठन किया गया, ठीक है, क्या क्या चीज़ें रहीं, ठीक है। तो संविधान सभा का अगर सत्र का उद्घाटन किया जाता है तो एक दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को इसका उद्घाटन किया गया था, ठीक है, जिसके अंदर में केवल 207 सदस्य थे। मुस्लिम लीग के जो सदस्य थे उन्होंने शामिल होने से मना कर दिया था, ठीक है। जो मुख्य सदस्य देखोगे तो जे बी कृपलानी, डॉक्टर सच्चिदानंद इसके अनुरोध के सदन के अस्थायी अस्थायी सदस्य के तौर पे थे, ठीक है। और इसके अंदर में बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़ने के लिए मिलेंगी। अगर इस कॉन्स्टिट्यूशन वाले चैप्टर की बात करोगे तो बहुत सारी चीज़ें, डीप नॉलेज इसको ज़रूरत है पढ़ने की और आपको ध्यान से पढ़ने की जरूरत है, जिसको आपको समझ में भी आएगा। और जो लास्ट फाइव ईयर का क्वेश्चन पेपर मैंने करवाया ना, उसके अंदर में बहुत अच्छे से मैंने बता रखा है, तो वहाँ से भी आप देखकर इसको समझ सकते हो। एक क्वेश्चन ऑफ द वीडियो मैं आप सभी स्टूडेंट के लिए छोड़ना चाहूँगा यहाँ पर कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, उसको बनाने में कितना समय लगा, ठीक है, कितने टाइम पीरियड के अंदर में ये बनकर तैयार हो गया, ठीक है। आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स के अंदर में, देखते हैं कितने लोगों को पता है एग्जैक्ट टाइम पीरियड कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में कितना समय लगा। अगर नहीं पता है आपको गूगल कीजिए, किसी से पूछिए आसपास में, ठीक है। नाइन्थ की बुक में दे रखा है तो वहाँ से तो ईजी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 35, लास्ट चैप्टर हमारा इस यूनिट का और इस बुक का भी, जहाँ पे हम बात करते हैं राष्ट्रीय आंदोलन की विरासत। अब देखो राष्ट्रीय आंदोलन खत्म हो गया, ठीक है, तो उसकी विरासत क्या थी, किस विरासत के आधार पर राष्ट्रीय आंदोलन चला, उसके बारे में बात किया जाता है। देखो राष्ट्रीय आंदोलन के बाद विरासत हमें क्या मिलता है, आज हम स्वतंत्र भारत में सांस ले रहे हैं, यही हमारी विरासत है। आज हमारी खुद की फॉरेन पॉलिसी है, ये हमारी विरासत है। आज हमारे पास सबके पास फंडामेंटल राइट है, हमारा सबसे बड़ा संविधान है, हमारा सबसे बड़ी सबसे अच्छी विदेश नीति है, हमारी सबसे अच्छी आर्थिक नीति है, हमारा देश विकास कर रहा है, हम ग्रो कर रहे हैं, हम अपने डिसीजन खुद ले सकते हैं, ये हमारी लेगेसी है, यही हमारी विरासत है, इसी को हम विरासत बोलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो आपको इसको डिफाइन करना पड़ेगा। आज हमारी खुद की तकनीक है, हमारी खुद की इंस्टीट्यूशंस हैं, पहले हम दूसरे के ऊपर शिक्षा के निर्भर थे कि वो हमारे लिए कुछ करेगा, आज हम अपने लिए खुद करते हैं, तो ये हमारी लेगेसी है, यही हमारी विरासत है, तो इसको आपको डिफाइन करना होगा, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। तो यहाँ पे ये यूनिट खत्म हो जाता है और साथ में ये चैप्टर भी खत्म होता है, ये पूरी बुक खत्म हो जाती है MHI-09 का, ठीक है। मैंने ऑलमोस्ट सभी यूनिट की वीडियो बना दी है, आप एक एक यूनिट की देखिए वीडियो, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है सारी वीडियो। एंड लास्ट में मैं दो चीज़ें ऐड करना चाहूँगा आप सभी स्टूडेंट के लिए हर बार की तरह। अगर आप The E Nub के थ्रू पढ़ रहे हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो और आ, मतलब MA History के अंदर में अच्छा स्कोर करना चाहते हो, तो The E Nub के ऊपर में बहुत सारी वीडियोस MA History की डली हुई हैं। स्पेशली लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस हैं वो देखिए, ठीक है। क्वेश्चंस पेपर की वीडियोस हैं वो देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो हैं वो देखिए, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो वो देखिए, वो बहुत हेल्पफुल रहने वाली है आपके नंबर गेन करने में। एंड सेकेंड चीज़ ये, अगर हमारी वीडियो वैल्यूबल है, आपको समझ में आ रही है, अच्छी लग रही है, पढ़ने में हेल्प कर रही है, ठीक है, कहीं ना कहीं रोल प्ले कर रही है आपके लिए अच्छे नंबर गेन करने में, ठीक है, तो वहाँ पे हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपका एक शेयर से किसी और स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल हो जाएगा और बार बार शेयर करने के लिए कहना पड़ता है वो भी बेकार है, ठीक है। एक रीज़न यहाँ पे और भी है दोस्तों जो आपको शेयर करने के लिए कहा जाता है या फिर सब्सक्राइब करने के लिए कहा जाता है। अगर आप पे करते हो क्लासेस के लिए ना, तो बहुत एक्सपेंसिव क्लासेस होती हैं। अगर आप मार्केट में जाते हो पे करके लेते हो किसी प्रोफेसर के थ्रू तो बहुत एक्सपेंसिव है, ठीक है। आपको यहाँ पे फ्री में मिल रहा है तो उसका वैल्यू को समझिए, ठीक है। आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, जिससे उनको भी इसका बेनिफिट हो, क्योंकि सभी लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर आप पे भी कर सकते हो तो सभी स्टूडेंट जो देख रहे हैं, जितने व्यूवर्स हैं, वो सभी पे नहीं कर सकते हैं, तो उनके लिए जरूर आप एक बार शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.